Hello students, आप सबों का स्वागत है मेरे YouTube channel R V English classes में। आज मैं आप सबों के लिए Honeycomb और English Bridge में दिए गए थर्ड चैप्टर को एक्सप्लेन करने जा रहा हूं, जिसका टाइटल है Gopal and the Hilsa fish. Gopal और hilsa fish. This is a very interesting story as it is given in the form of comic. बच्चों, ये बहुत ही मज़ेदार कहानी है क्योंकि ये कॉमिक के फॉर्म में दिया गया है। अब कॉमिक क्या होता है, तो जिसमें सारे कैरेक्टर के डायलॉग को कलरफुल इमेजेस, पिक्चर्स के साथ दिया जाता है। जैसे चंपक, तेनाली रामा, मोटू पतलू, चाचा चौधरी, विक्रम बेताल, ये कुछ फेमस कॉमिक का नाम है। आज के समय में तो आपके हाथों में मोबाइल फ़ोन है और आपको अगर कार्टून देखना होता है तो आप उसी पे देखते हैं। लेकिन अभी से कुछ साल पहले जब मोबाइल इतना डेवलप नहीं था, सबों के पास फ़ोन नहीं होते थे, तो वो लोग इंटरटेनमेंट के लिए कॉमिक ही पढ़ा करते थे। स्टूडेंट्स, आज के चैप्टर में हम देखेंगे एक साम्राज्य है जहां हिल्सा फिश का सीजन चल रहा है और पूरे साम्राज्य में हर कोई सिर्फ और सिर्फ हिल्सा फिश की ही बातें कर रहा है। जैसे आज हमारे यहाँ हर कोई कोरोना वायरस का बात कर रहा है, चाहे आप टीवी देखो, न्यूज़पेपर, पास पड़ोस, मार्केट, आप किसी से फ़ोन पे बात करो तो सारे लोग बस एक ही चर्चा कर रहे हैं, that is corona virus. ऐसा ही कुछ चर्चा चल रहा था हिल्सा फिश का उस साम्राज्य में। और गांव नहीं बल्कि राजा के दरबार में भी कुछ दरबारी इसी का चर्चा कर रहा था और राजा इस बात से काफ़ी गुस्सा हो जाता है और अपने ही एक दरबारी को चैलेंज दे बैठता है। तो क्या था ये चैलेंज और किसे दिया जाता है और क्या चैलेंज को पूरा कर पाता है कि नहीं, इन सब चीज़ों को हम पढ़ेंगे स्टोरी में। So let's start the story now. But before that, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। So Gopal and the Hilsa fish, Gopal और hilsa fish. It is a witty story which took place in a certain kingdom. ये बहुत ही हास्यप्रद कहानी है जो एक साम्राज्य में घटित होती है। As we have season of mangoes in summer, similarly the season of hilsa fish was going on everywhere. तो बच्चों, जैसे हमारे यहाँ समर में मैंगो का सीजन होता है, हर जगह आम मिलता है, इसी तरह से इस साम्राज्य में हिल्सा फिश का सीजन चल रहा था। Everyone in the kingdom was talking about Hilsa, not even the court was spared. तो हर जगह पूरे साम्राज्य में हर कोई हिल्सा फिश के बारे में बात कर रहा था और यहाँ तक कि साम्राज्य मीन्स दरबार में भी हिल्सा फिश की चर्चा चल रही थी। दरबार भी इससे अछूता नहीं रह पाता है। Tired of this, the king challenged his courtiers to buy a hilsa fish and to bring it to the palace without anyone asking word about it. So इन सब चीज़ों से परेशान होकर थककर राजा अपने एक दरबारी को चैलेंज कर देता है। क्या चैलेंज करता है कि उसे मार्केट जाकर एक हिल्सा फिश खरीदना था और दरबार में आना था, महल में आना था, लेकिन इस दौरान उसे कोई भी उस हिल्सा फिश का जिक्र या चर्चा नहीं करता। Gopal, one of the courtiers, accept the challenge. और गोपाल जो कि एक कोर्टियर है, दरबारी है, वो इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है। Was he able to accomplish the challenge? क्या वो इस चैलेंज को पूरा कर पाता है? To know this, read the story. यह जानने के लिए चलिए पढ़ते हैं हम लोग स्टोरी को। The season of hilsa fish was here. Every fisherman was thinking only about hilsa fish. तो बच्चों यहाँ पे हिल्सा फिश का सीजन चल रहा था और सारे फिशरमैन सिर्फ और सिर्फ हिल्सा फिश के बारे में ही सोच रहे थे। Fish mongers only sold hilsa fish. So what is fish mongers? मतलब मछली बेचने वाले, ठीक है। सो, ये लोग भी सिर्फ और सिर्फ हिल्सा फिश ही बेच रहे थे। अगर आप अभी मार्केट में जाते हो तो आप देखोगे कि वहाँ पे अलग अलग तरह की मछलियाँ मिलेगी, लेकिन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हिल्सा फिश ही बेचा जा रहा था, चूँकि हिल्सा फिश का सीजन चल रहा था। The cost of hilsa is less today, come buy it. और यह चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि आज हिल्सा फिश का दाम काफ़ी कम है, आओ आओ हिल्सा फिश खरीद कर ले जाओ। Hilsa fish was becoming the word of mouth. सभी के जुबान पर एक ही नाम था, यह नाम था hilsa fish. How much did you spend for that hilsa? And the lady is asking to the man कि तुमने इस हिल्सा फिश को खरीदने में कितना लगाया, मतलब हिल्सा फिश तुमने कितने में खरीदा। You will not trust me if I told you. और यह कह रहा है कि तुम विश्वास नहीं करोगी अगर मैं तुम्हें बता दूं। तो सारे लोग सिर्फ और सिर्फ हिल्सा फिश की ही जिक्र कर रहे हैं। Now even in the royal court courtiers were talking about hilsa. और यहाँ तक कि रॉयल कोर्ट में भी कोर्टियर्स, दरबारी हिल्सा फिश की चर्चा कर रहे थे। Your majesty, you should have witnessed the large fish I captured. It was, महाराज आप विश्वास नहीं करोगे कि मैंने कितना बड़ा हिल्सा फिश पकड़ा। It was, यह व्यक्ति बोल ही रहा था कि महाराज, राजा काफ़ी गुस्सा हो जाता है। स्टॉप ऑल this, बंद करो ये सब। You are a courtier and not a fisherman, aren't you? और महाराज को गुस्सा आ जाता है और कहता है बंद करो ये सब, तुम दरबारी हो ना कि मछुआरे। यह दरबार है, इसे मछली बाजार मत बनाओ। तुम लोग क्यों सिर्फ और सिर्फ हिल्सा फिश की बातें कर रहे हो? क्या तुम्हें समझ में नहीं आता कि यह हमारा दरबार है? और महाराज काफ़ी गुस्सा होके अपने कोर्टियर को डांटने लगते हैं। The courtier spoke no words with depressed eye. अब सारे के सारे कोर्टियर काफ़ी उदास हो जाते हैं और एक भी शब्द कोई नहीं कहता है। The king regretted, और उसके बाद राजा को पश्चाताप होता है।
I am guilty for losing the temper. It is the season for hilsa fish and none else. अब राजा को एहसास हो जाता है उसकी गलती की, तो गलती की कि दरअसल हिल्सा फिश का सीजन ही चल रहा है और इसीलिए शायद कोर्ट में भी लोग हिल्सा फिश की बातें कर रहे हैं। तो वह अपनी गलती को एक्सेप्ट करता है, कहता है I am guilty, मैं दोषी हूँ कि मैंने अपने गुस्से को आपा खो दिया, मैंने अपने आपा खो दिया, मैं तुम पे गुस्सा हुआ, मैं तुम पे चिल्लाया, इसके लिए मैं दोषी हूँ, मुझे माफ़ करो। It is the season for hilsa fish and none else. दरअसल सीजन ही चल रहा है हिल्सा फिश का और किसी चीज़ का नहीं, तो लोग जाहिर सी बात है हिल्सा फिश की बातें करेंगे। No one could stop anyone from talking about hilsa fish, not even you, Gopal. ठीक है, और महाराज कहते हैं कि कोई भी अभी किसी को हिल्सा फिश के बारे में बात करने से नहीं रोक सकता, not even you Gopal, ना ही यहाँ तक कि गोपाल। तो बच्चों जिस तरह से आप अकबर और बीरबल की कहानियाँ सुनते होंगे तो आप उसमें देखते हैं देखते हैं कि बीरबल बहुत ही चालाक होता है, उसके पास हर समस्या का समाधान है, उसके पास हर प्रश्न का उत्तर है, वो हर चैलेंज को जीतता था। तो उसी तरह का एक कैरेक्टर है यहाँ पे गोपाल, जो बहुत ही बुद्धिमान है। इसलिए राजा गोपाल को कहते हैं कि दरअसल सीजन ही चल रहा है हिल्सा फिश का और कोई भी किसी को हिल्सा फिश के बारे में बात करने से मना नहीं कर सकता, रोक नहीं सकता है। यहाँ तक कि गोपाल भी ये नहीं कर सकता कि किसी को हिल्सा फिश के बारे में बात करने से रोक दे। Your majesty, I think I can. और उसी समय गोपाल बोल उठा, क्या बोला कि your majesty, महाराज, मैं मुझे लगता है कि मैं कर सकता हूँ। क्या कर सकता हूँ? मुझे लगता है कि मैं लोगों को हिल्सा फिश के बारे में बात करने से रोक सकता हूँ। I challenge you to purchase a hill, big hilsa and bring it to the royal court without anyone asking about it from you. और महाराज इसी पे गोपाल को चैलेंज कर देते हैं। क्या चैलेंज करते हैं कि गोपाल, मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ, तुम एक बड़ा सा हिल्सा फिश खरीद के कोर्ट ले आओ, लेकिन शर्त यह है कि मार्केट से कोर्ट आने के दौरान कोई भी तुमसे उस हिल्सा फिश के बारे में कुछ भी बात ना करे, कुछ भी पूछे ना। Your majesty accept the challenge. और कहता है कि महाराज, मैं आपके चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूँ। चूँकि गोपाल भी काफ़ी सार्थी दिमाग वाला है, काफ़ी बुद्धिमान है बीरबल की तरह। आफ्टर अ फ्यू डेज, अब देखिए कुछ दिनों के बाद क्या होता है बच्चों, आप पिक्चर भी देखते जाएंगे, I think statement से अधिक आप पिक्चर से समझ सकते हैं। Why have you left your face half unshaved? Now he was shaving. Shaving means बच्चों दाढ़ी बनाना। वो दाढ़ी बना रहा था और वो एक साइड बनाता है और एक साइड छोड़ देता है। That is why the wife was asking कि ये तुम क्या कर रहे हो, तुम अपने एक चेहरा को, एक साइड के चेहरे को छोड़ क्यों दिए, तुमने इधर सेव क्यों नहीं किया? I am getting I am getting ready to purchase a hilsa fish. और वो जवाब क्या देता है कि मैं हिल्सा फिश खरीदने के लिए तैयार हो रहा हूँ। What's wrong with you, why are you applying ash on your on on your face और योरसेल्फ। ठीक है, एस मीन्स होता है बच्चों राख, जो जलने के बाद मिलता है। So the wife is asking that what's wrong with you, why are you applying ash on your face, क्या हो गया है तुम्हें, तुम एस राख को अपने चेहरे पे क्यों लगा रहे हो? I already told you I am getting ready to purchase a hilsa fish. मैंने तुम्हें पहले ही कहा कि मैं तैयार हो रहा हूँ। किस चीज़ के लिए तैयार हो रहा हूँ? हिल्सा फिश खरीदने की तैयारी है ये। ठीक है, please hear me once, you cannot stop step out in those torn clothes, what are you going to do. ठीक है, अब ये बच्चों देखोगे कि ये फटी चिटी कपड़े रेक्स पहन के बाहर की ओर निकल रहा है। तो how is Gopal's appearance right now? वो एक तरफ सेव किया है और चेहरे के दूसरे ओर राख लगाए हुए है और फटे चिटे कपड़े पहने हुए हैं। तो उसकी वाइफ कह रही कि दरअसल तुम कर क्या रहे हो, तुम इस तरह से बाहर नहीं जा सकते हो। ठीक है, How many times should I tell you lady, I am setting out to purchase a big hilsa fish. और वो कहता है कि मैं तुम्हें कितने बार बताऊं, मैं बाहर जा रहा हूं एक बड़ा सा हिल्सा फिश खरीदने के लिए। What has happened to him? He is gone insane. Insane means students पागल, ओके, मेंटली इल। तो उसकी वाइफ कहती है कि अरे अब इसे क्या हो गया, लगता है ये पागल हो गया। इस तरह से वो, चूँकि गोपाल एक दरबारी था और हमेशा बहुत अच्छे अच्छे कपड़े पहनता था, वो दरबार में जाता था अच्छे अच्छे, लेकिन आज ये एक पागल का रूप लेके निकल रहा, एक तरफ सेप किए हुए, एक तरफ राख लगा हुए और फटे चिटे कपड़े पहने हुए हैं। At the market Gopal bought a big hilsa fish and started moving in the direction of the royal gate. अब वो मार्केट जाता है, एक बड़ा सा हिल्सा फिश खरीदता है और अपना सफ़र स्टार्ट करता है। ये सफ़र किस ओर की थी? मार्केट से दरबार की ओर वो चल पड़ा। You can see all the people are seeing Gopal. सबों का नज़र सिर्फ और सिर्फ गोपाल पे ही है। Look at the man mother, isn't he funny? ठीक है, और ये बच्चा कह रहा है कि माँ उस आदमी को देखो, क्या वो पागल जैसा नहीं दिखता है? He must be a maniac. No, I think he is a spiritual. और एक व्यक्ति कहता है कि वो ज़रूर कोई पागल होगा, और दूसरा कहता है नहीं, मुझे लगता है कि वो कोई स्पिरिचुअल, कोई साधु महात्मा है। ठीक है, Gopal comes to the court. Why are you here? I wish to meet emperor. Gopal court आता है तो ये सैनिक लोग दरबारी पूछते हैं कि क्या कर रहे हो तुम यहाँ पे, क्यों हो यहाँ पे, तुम क्यों आए हो? I wish to meet the emperor. और गोपाल कह रहा है, दरअसल ये सैनिक लोग इसे नहीं पहचान पाता कि ये गोपाल ही है, चूँकि ये अपनी वेशभूषा को पूरी तरह से बदल चुका है। और गोपाल कहता है कि मैं राजा से मिलना चाहता हूँ। ओके, You cannot meet the emperor, go away. और ये लोग उस समय कहते हैं कि नहीं, तुम अंदर नहीं जा सकते हो, तुम राजा से नहीं मिल सकते हो, चले जाओ यहाँ से। Gopal started dancing and singing noisily. और सबों का ध्यान आकर्षित करने के लिए, क्योंकि मैं बताया कि ये बहुत चालाक है, सबों का ध्यान आकर्षित करने के लिए ये नाचने लगा, गाने लगा, जोर जोर से चिल्ला के गा रहा है और पागलों की तरह नाच रहा है। इनसाइड the palace, अब पैलेस के अंदर क्या हो रहा है? The man is psycho, at once throw him out, I want to meet the emperor, please allow me. ठीक है, तो अब वहाँ पे क्या चल रहा है, राजा कह रहा है कि वो पागल आदमी है, उसे उठा के बाहर फेंक दो। ठीक है, और गोपाल बार बार कहे जा रहा है कि मैं राजा से मिलना चाहता हूँ, प्लीज़ मुझे आज्ञा दो। ठीक है, in no time bring that man in front of me. ठीक है, अब राजा गुस्सा हो जाता है। दरअसल यह सैनिक जाके राजा को बताता है कि राजा दरअसल बात ऐसा है कि बाहर एक पागल आया है और इस तरह से नाच रहा है और गा रहा है और कह रहा है कि मुझे राजा से मिलना है, राजा से मिलना है। तो ठीक है, फिर ये राजा पहले कहता है कि वो पागल है, उसे बाहर फेंकवा दो। फिर फिर राजा काफ़ी गुस्सा हो कहता है कि जाओ उसे तुरंत अभी लेकर आओ, as you order your majesty. और कहता है कि जैसी आपकी आज्ञा महाराज, मैं जाकर उस पागल को अभी आपके पास पेश करता हूँ। Gopal was escorted and presented before the emperor. अब गोपाल को पकड़ के एम्पेरर राजा के पास लाया गया। He is Gopal. और देखो मे बी और लोग दरबारी तो इसे पहचान नहीं पाया था, सैनिक लोग इसे पहचान नहीं पाया, लेकिन यह व्यक्ति जो है पहचान लेता है, कहता है कि अरे वह तो गोपाल है। The man has lost his sense. और दूसरा व्यक्ति कहता है कि लगता है ये गोपाल पागल हो गया है। According to me it is one of his silly prank. और फिर एक व्यक्ति कहता है कि मुझे लगता है कि वो ज़रूर फिर से कोई प्रैंक कर रहा है, कोई चाल चल रहा है, ठीक है, कोई चालाकी चल रहा है, ठीक है। Okay Gopal, tell me the reason for this weird attire you are wearing. ठीक है, अटायर का मतलब होता है बच्चों कपड़ा, वेशभूषा, वस्त्र, ठीक है। और राजा कहता है, चूंकि राजा समझता है कि गोपाल जो है वो इतना पागल या इतना मूर्ख नहीं है कि वो कुछ भी बिना वजह करेगा, इसके करने के पीछे कुछ ना कुछ तो वजह होगा। सो राजा पूछ रहा हो कि Gopal tell me the reason, Gopal मुझे बताओ क्या कारण है इस तरह का वस्त्र पहनने का। Your majesty it seems you have forgotten something. और कह रहा है गोपाल कि महाराज लगता है कि आप कुछ भूल रहे हैं। फॉरगेटन समथिंग, भूल गया हूं मैं, मैं क्या भूल गया हूं, मैं कैसे कुछ भूल सकता हूं।
Isn't this weird? No one is paying attention to the hilsa fish today. All the way from the market to the court, no one said a single word about the hilsa fish. और ये गोपाल कहता है कि महाराज, ये क्या आपको अनोखा नहीं लगता कि सारे और मेरी बात, सारे लोग मेरी बातें में मेरे बारे में बात कर रहे हैं और कोई भी हिल्सा फिश की ओर ध्यान नहीं दे रहा है। Nobody is talking about hilsa fish. अभी तक यहाँ भी किसी की ध्यान इस हिल्सा फिश पे नहीं गया। और यहाँ तक कि जब मैं मार्केट से कोर्ट आया उस समय भी कोई भी मेरे बारे में ही सोच रहा था, बातें कर रहा था, लेकिन हिल्सा फिश के बारे में कोई भी कुछ नहीं पूछा। At the moment emperor recalled the challenge he had given to Gopal. और उसी समय महाराज को वो चैलेंज याद आ जाता है जो उसने गोपाल को दिया था। हा हा, well done Gopal, congratulations, you have accomplished the impractical task one once more. और महाराज बहुत ही खुश होके गोपाल को बधाई देते हैं और कहते हैं कि बहुत अच्छा गोपाल, फिर से तुमने एक असंभव कार्य को कर दिखाया है। और इस तरह से गोपाल ये चैलेंज को जीत जाता है। सो स्टूडेंट, यहाँ पे यह कहानी समाप्त होती है। जाहिर सी बात है, बहुत अच्छी तरह से आप लोगों को यह कॉमिक समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइज भी अपलोड करूँगा। और यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियो, चाहे वो क्वेश्चन आंसर हो या पोएम स्टोरी, आपको उसका अपडेट मिलता रहे। धन्यवाद एवरीवन।